हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी ब्याई हुई गाय का या भैंस का दूध अचानक यदि कम हो जाता है तो आपको क्या देना चाहिए। क्योंकि मेरे व्हाट्सएप पर इस प्रकार के बहुत ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारी जो गाय है ब्याने के बाद में एक बार तो दूध दे रही थी लेकिन अचानक उसका दूध डाउन हो गया है, तो इसके लिए हमें उसका क्या ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। तो आज आपको बताऊंगा कि कौन से ऐसे injection, दवा, पाउडर का प्रयोग करके आप अपने भैंस का जो दूध, गाय भैंस का दूध है वो पहले की तरह आप बना सकते हैं। तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देखेंगे पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो आपके पशु में कोई भी किसी भी तरह का कई कारण हो सकते हैं। आपके पशु में अचानक यदि आपके पशु में जो दूध अचानक गिरता है तो मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है कि क्या कारण हो सकते हैं, उसका कैसे निवारण किया जाता है। लेकिन आज की वीडियो में आपको सिर्फ और सिर्फ मैं इस तरह की दवा बताऊंगा जो कि आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं और आप अपने पशुओं का दूध वैसे का वैसा बना सकते हैं। देखो जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो आपको दिख रहा है इस तरह की जो मैं आपको दवा बताऊंगा उस दवा का प्रयोग आप अपने पशुओं में करना है। देखो सबसे पहले तो मैं बताता हूँ उसको Sodium Acid Phosphate Powder. यदि आपकी गाय भैंस का दूध अचानक कम हो जाता है, हो सकता है आपके पशुओं के शरीर के अंतर्गत फास्फोरस डेफिशिएंसी हो गई हो या अदर यदि आपके पशु में इम्यूनिटी है वह कम हो गई हो, रोग प्रतिरोधक क्षमता यदि डाउन हो जाती है तो उसकी वजह से भी, या यदि आपके पशु में नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में चला गया हो तो उसकी वजह से भी आपके पशु में इस तरह की दिक्कत हो जाती है। तो इसके लिए आपको एक तो सोडाफोस पाउडर मिले तो आप सोडाफोस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। ये देना कैसे है, 50 ग्राम आपको सुबह देना है और 50 ग्राम आपको शाम को देना है। इस प्रकार 5 दिन से लेकर के 10 दिन तक आप सोडाफोस पाउडर का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि आपको जल्दी रिजल्ट लेना है तो आप सोडाफोस पाउडर की जगह आप injection का भी प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से विरबे का injection आता है यूरीमीन, जो आपको दिख रहा है, जिसके अंदर साल्ट है Sodium Acid Phosphate, इस injection का भी प्रयोग कराया जा सकता है यदि आपके पास नज़दीक यदि पशु चिकित्सक है तो। इस injection का प्रयोग आप 15 एम एल इंट्रावीनस यानी नस में ये injection लगवाएं। यदि आपको जल्दी रिजल्ट लेना है तो 15 एम एल पर डे के हिसाब से लगातार 3 दिन आप 15-15 एम एल ये injection उस पशु को इंट्रावीनस ये injection लगवाना है। यदि आप ये injection यदि आप अपने पशुओं को लगवा लेते हैं तो आपको इस सोडाफोस पाउडर की कोई भी ज़रूरत नहीं है। Injection से ही आपके पशुओं के अंतर्गत ब्लड के अंदर पर्याप्त मात्रा में फास्फोरस की पूर्ति हो जाएगी। ये तो आपको देना ही देना है। साथ साथ यदि आपके पशु में इम्यूनिटी बढ़ानी है, रोग प्रतिरोधक क्षमता यदि आपके पशु में बढ़ानी है तो इसके लिए विटामिन सी का सबसे बड़ा रोल है। तो आप विटामिन सी का जो injection है जिस प्रकार से ये है injection या एस्कोरवेट है, जिस प्रकार से फोनिक्स का है, अदर आता है, जिस प्रकार एस्कोर्बिक एसिड आता है, विटामिन सी के कोई भी किसी भी कंपनी का हो injection हो जिसके अंतर्गत विटामिन सी हो, उस injection का प्रयोग आप अपने पशु में करवा सकते हैं। इस injection की भी डोज 15 एम एल आपको इंट्रामस्कुलर व इंट्रावीनस, यदि आप इंट्रावीनस देंगे तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो ये injection है आपको Vitamin C का, ये injection भी बहुत ही ज़रूरी है उस पशु को लगाना यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत आ गई है तो। ये क्या करते हैं, injection आपको दो लगवाने हैं, एक तो यूरिमिन और एक Vitamin C का injection. दोनों injection आपके पशु में जिस प्रकार से दूध की डाउन हो जाती है तो उनके लिए बहुत ही बेटर है, तो आपको ये पाउडर देना नहीं है। अब रही बात आपको आयरन के लिए भी आपको उसे देना है, जिस प्रकार से ये Sharkoferrol है या अदर कंपनी की आती हैं, जिस प्रकार से और भी आती हैं, लेकिन आप इसमें Sharkoferrol का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में vitamin, iron, copper, calcium supplement होता है जो कि आपके पशु के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला है। वैसे Sharkoferrol के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं कि इसके अलावा क्या-क्या काम ये आपके पशु में करता है। लेकिन इसकी डोज आप पर डे के हिसाब से जिस प्रकार से आप देनी है तो आप 50 ग्राम से ज़्यादा आप पशुओं को न दें ये Sharkoferrol, क्योंकि इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में कॉपर है, कोबाल्ट है, निकोटिनमाइड है, बायोटिन है, फोलिक एसिड है, साइनोकोबालामिन है, यानी पर्याप्त मात्रा में इस विटामिन और आयरन है ताकि आपके पशु में होने वाली किसी भी तरह की जो डिफिशियंसी है उसको रोकता है। और आपके पशु में होने वाले शरीर के अंतर्गत कोई भी इस तरह की जो विटामिन्स की उतार चढ़ाव होता है उसको भी आपके पशु में कंट्रोल करता है। जब तक यदि आपके पशु को आयरन नहीं मिलेगा तब तक आपके पशुओं में ये रिजल्ट मिलने वाला नहीं है। तो आप इसकी तरह आप Sharkoferrol का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवाना है यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत है। डोज आपको 50 ग्राम से ज़्यादा पर डे के हिसाब से नहीं देनी है। साथ ही साथ आपको क्या करना है कि एक जो anergy booster के तौर पर आप BoviCharge का उपयोग करें जो कि केयर्स का आता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला है। वैसे BoviCharge के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं, क्योंकि ये ग्लूकोजेनिक होता है और पर्याप्त मात्रा में इसके अंतर्गत विटामिन्स एंड जो आपको कई वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि इसके अंदर कोलिन क्लोराइड भी होता है जो कि आपके पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा और बेटर रिजल्ट देने वाला होता है। तो BoviCharge का प्रयोग भी आप अपने पशुओं में करवाएं। आप करवाना कैसे है, एक समय तो आपको Sharkoferrol देनी है और एक समय आपको BoviCharge देनी है। BoviCharge आप शाम को दे सकते हैं। ये 200 एम एल एक साथ, जिन पशुओं में दूध की कमी आ जाती है 200 एम एल एक साथ लगातार आप 5 दिन से लेकर के 10 दिन तक इस लिक्विड का प्रयोग करना है।
बस दो, एक तो आपको ये Sharkoferrol चटनी, एक BoviCharge जो मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ ये, और सिर्फ दो injection जो लगातार तीन दिन आपको ये injection देने हैं और पाँच से दस दिन तक आपको ये Sharkoferrol या BoviCharge देनी है। Sharkoferrol को आप बढ़ा भी सकते हैं, पंद्रह दिन बीस दिन भी आप उस पशु को दे सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशु में नहीं करेगा, बट आपके पशुओं में अच्छा ही रिजल्ट देने की कोशिश करेंगे जितने भी जो ये प्रोडक्ट और ये injection आपको बताए गए हैं। अब देखो जितने भी जो पशुपालक हैं या डेयरी फार्मर हैं या जो जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं इस video को देख रहे हैं, यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो जाती है तो इस तरह का ट्रीटमेंट आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, वेटरनरी असिस्टेंट उन पशुओं पर कर सकते हैं और बेटर रिजल्ट मिलेगा। रही बात इस तरह का जो ट्रीटमेंट है ये किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशुओं में करने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला ये जो लिक्विड, जो पाउडर जो मैंने आपको बताए हैं। रही बात इतना महंगा खर्चा भी नहीं आएगा जितना यदि आपके पशु जिस प्रकार से तीस लीटर दूध देने वाली गाय भैंस या तीस लीटर दूध देने वाली गाय है वो पंद्रह लीटर पे आ गई है, पंद्रह लीटर दूध देने वाली गाय भैंस है वो दस लीटर पे आ गई है, तो उन पर उनको देखते हुए ज़्यादा महंगा खर्चा भी नहीं पड़ेगा, बट आपके पशुओं के लिए ये सेफ भी रहेंगे। ये ट्रीटमेंट करेंगे तो आपके पशुओं में बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि यदि आपके पशु में अचानक यदि दूध डाउन हो जाता है तो कई बार आप उन पशुओं को जो कैल्शियम है वो देते हैं लिक्विड, फिर भी आपके पशुओं का दूध नहीं बढ़ पाता है, तो भी आप इस तरह की जो प्रोडक्ट जो injection मैंने बताए हैं इनका भी प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। देखो जहाँ तक हो सकता है मैंने आपको सही और सरल भाषा में बताने की कोशिश की है ताकि जितने पशुपालक हैं उनको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। जो मेरे नए चैनल है उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और ये video जितना हो सकता है आप पशुपालक हैं उनके साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप इस video को जितना हो सकता है आप शेयर कर दें ताकि उनके पशुओं में होने वाली इस तरह की दिक्कतों का सोल्यूशन वो कर सकें। इसी तरह से आप मेरी video देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।